नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, सुरक्षित हैं और साथ में खुश होकर अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। आज हम जानने वाले हैं एक महान वैज्ञानिक के जीवन के बारे में। उनको चीज़ों को जानने की इतनी इच्छा थी कि एक दिन इसी इच्छा के कारण वो सबसे बड़े वैज्ञानिक बन गए। क्या आपको भी अपने आसपास की अनेक वस्तुओं के बारे में जानने की इच्छा होती है कि ये कैसे हुआ, ये क्यों हुआ, सुबह सूरज कैसे निकलता है, शाम को क्यों छिप जाता है, पृथ्वी गोल गोल घूमती है या नहीं घूमती है, बारिश कैसे होती है? कितनी सारी हमारे आसपास बातें होती हैं और जिनके बारे में हमें नहीं पता होता, तो क्या आप उनको जानने के बारे में कोशिश करते हैं? इसके बारे में सोचिए। आज हम बात करने वाले हैं महान वैज्ञानिक चंद्रशेखर वेंकट रमन के बारे में, जिनको हम cvraman भी कहते हैं। इनका जन्म 7 नवंबर 1888 को तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली जिले के अय्यनपेटे गांव में हुआ था। उनके पिता चंद्रशेखर अय्यर थे। मां का नाम पार्वती अय्यर था। वह एक गृहिणी थी। रमन बचपन से ही पढ़ाई में सर्वश्रेष्ठ थे। कक्षा में उनके द्वारा पूछे गए प्रश्नों पर अध्यापक आश्चर्यचकित हो जाते थे। 1930 में उन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नोबेल पुरस्कार पाने वाले रमन पहले भारतीय एवं पहले एशियाई वैज्ञानिक थे। इससे पहले किसी भारतीय या एशियाई वैज्ञानिक को ये पुरस्कार नहीं मिला था। बचपन से ही रमन अत्यधिक जिज्ञासु प्रवृत्ति के थे। वे हर छोटी से छोटी वस्तु के बारे में जानना चाहते थे। मात्र 16 वर्ष की अवस्था में ही उन्होंने भौतिक विज्ञान में नई खोज कर ली थी। जब प्रकाश के गुणों से संबंधित उनका लेख लंदन में प्रकाशित हुआ तो उनकी कीर्ति चारों ओर फैल गई। सन 1921 में रमन को शिकागो में हुई विश्वविद्यालय कॉन्फ्रेंस में कोलकाता विश्वविद्यालय के प्रतिनिधि के रूप में भेजा गया था। कॉन्फ्रेंस से लौटते समय रमन का ध्यान समुद्र के पानी की ओर गया। उन्होंने प्रिज्म से झांक कर देखा तो पाया कि समुद्र का रंग आकाश के प्रभाव से नीला नहीं है, अपितु पानी के भीतर से नीलिमा झलकती है। वहां से लौटकर रमन ने प्रकाश के प्रभावों पर विचार करना शुरू कर दिया। लगातार अनुसंधान करके उन्होंने ये बात साबित कर दी कि अलग-अलग माध्यमों से गुजरने पर प्रकाश की किरणों का रूप बदल जाता है और इसी कारण से समुद्र का जो पानी है वो नीला दिखाई दे रहा था। नेचर पत्रिका में प्रकाश के प्रभाव पर छपे लेख से दुनिया भर में इस खोज की धूम मच गई। इसके लिए उन्हें 1930 में विश्व के सर्वोच्च सम्मान नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। प्रकाश प्रभाव को रमन प्रभाव के नाम से भी जाना जाता है। रमन को भारतीय होने पर गर्व था। उन्होंने नवीनतम खोजों के लिए भारत के युवा वैज्ञानिकों को प्रेरित करने और उनका मार्गदर्शन करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। सन उन्नीस सौ चौवन में उन्हें भारत रत्न की उपाधि से भी सम्मानित किया गया। भारतीय युवा वैज्ञानिकों के प्रेरणा स्रोत रमन 21 नवंबर 1970 को दुनिया को अलविदा कह सदा के लिए अमर हो गए।
ऐसे थे महान वैज्ञानिक चंद्रशेखर वेंकट रमन। प्यारे बच्चों, क्या आप जानते हैं उनके जन्म दिवस पर ही 28 फरवरी को हर साल राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। उन्होंने अपने जीवन में जो अनुसंधान किए, जो खोज की और जो महान कार्य किए, उनसे बाकी लोग भी प्रभावित हो सकें, उनसे प्रेरणा ग्रहण कर सकें और आज की युवा पीढ़ी और युवा वैज्ञानिक उनसे प्रेरित हो सके। इसीलिए हम विज्ञान दिवस मनाते हैं। हम सभी भी उनके जीवन से प्रेरणा लेकर जिज्ञासु बन सकते हैं। अपने आसपास की वस्तुओं को ध्यान से देखते हुए, उनके बारे में जानते हुए कुछ कुछ नया खोज कर सकते हैं, कुछ कुछ नया सीख सकते हैं। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करती हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी नए वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, जिज्ञासु बनिए और धांसू बनिए। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।